हेलो दोस्तो मैं चंद्रमनी आपके साथ connect होने आया हूं मेरा प्रीवियस यू सेशन था मैंने आपके साथ जो अपनी बातें रखी थी आपको resume building कैसे करनी है आपको technical person को connect कैसे करना है और अपने आपको company के job opening तक कैसे reach करना है इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक common question जो हमेशा पूछा जाता रहा है पूछा जाएगा और पूछने वाला है यह आपको भी पता होता है तो वो question होता क्या है मैं आपके साथ discuss करूंगा क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए जो question है tell me about yourself यह चार word का यह जो sentence है और इस चार word को जो रखने वाला जो 30 second का period होता है वो आपका golden period होता है जहां आपको प्रूफ करना होता है interviewer panel के सामने और जो panelist होते हैं वो आपको recognize करता है आप good fit हो उस job opening के लिए या नहीं दिन फर्स्ट अपल मैं आपको एक चीश शेयर करूंगा कि जब भी ऐसे question आए यह आपको पता है पहले से भी तो अपने आपको craft करके जाओ आपको क्या क्या करनी चाहिए मैं आपके साथ share करने जा रहा हूँ सबसे पहले आपको four strength बतानी है related to job opening आपको अपनी ambition clear करना है आपको honest रहना है आपको हमेशा confident रहना है उस job opening से उस job opening को अपने जो achievement है जो भी आपकी चार major achievement है उसको relate करना है तेन HR आपके साथ क्या देखता है वहाँ पे यह बहुत ही major factor है deciding factor होता है HR हमेशा four piece पे work करता है यह management का thumb rule है प्रोडेक्ट प्रोमोशन प्रोडेक्टिविटी और फाइनली प्राइस तो यह आपको clear करना है honesty के साथ then मैं आपको बताने जा रहा हूँ आपको क्या नहीं करना चाहिए जो आपके resume में already mentioned है उनके सामने आपका paper panelist के सामने आपका paper है जिसमें आपका name है family के बारे में education qualification के बारे में और आपके work experience के बारे में already है so don't waste your time during your golden period then जो भी चीज़ें रखो आप confident के साथ रखो eye to eye contact होना चाहिए आपका ये question जो आपके साथ हो रहा है वो एक deciding factor है आपके साथ connect करने का उन चीज़ों को आप अच्छी तरह से well mannered way में अपने आपको craft करके आपको रखनी है thank you next session में कुछ technical लेके आपके साथ आ रहा हूं इस वीडियो को आप like comment and share करें धन्यवाद